सबसे अधिक क्रियाशील धातु है पोटेशियम, उससे कम है सोडियम, फिर है calcium, magnesium, aluminium, zinc, ferrous.
जय श्री कृष्णा। शुरू करते हैं एक और Mcq सीरीज जो कि प्रीवियस एग्जाम बेस्ड है, जो कि क्वेश्चन बार बार रिपीटली होते हैं, वो क्वेश्चन इस Mcq सीरीज में इंक्लूड किए गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। निम्नलिखित में से कौन सी हरित गृह गैस है, यानी ग्रीन हाउस गैस है, उसमें कौन कौन सी गैस शामिल है? ग्रीन हाउस गैस जो होती है पृथ्वी पर टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जिम्मेदार होती हैं। तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वो होगा nitrous oxide, option number C, यानी एन टू ओ। चलिए देखते हैं बाकी की जो ग्रीन हाउस गैस हैं कौन कौन सी हैं। सर्वाधिक जो योगदान देती है वो होती है C O two, carbon dioxide. Next है C H four, methane, ozone, C F C chlorofluorocarbon और जलवाष्प, जो कि ग्रीन हाउस गैस में शामिल है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
ल्यूटनकारी हार्मोन के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? ल्यूटनकारी हार्मोन होता है जिसे एल एच हार्मोन कहते हैं। आपने सुना होगा L H hormone, F S H hormone के बारे में। जो मेल होता है उसमें दो सेक्स हार्मोन होते हैं, टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोजन। जो फीमेल होती है उसमें होता है प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन। जो एल एच हार्मोन जो कि ये ल्यूटनकारी हार्मोन है, ये पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। ये क्या करता है, जो हमारा टेस्टिस वृषण होता है उसमें उपस्थित लिडिक कोशिकाओं को उसमें टेस्टोस्टेरोन उत्पादन के लिए क्या करता है, सक्रिय करता है। चलिए ऑप्शन को देखते हैं। ए जो कि राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमाशय की अम्लता का उपचार करने के लिए प्रयुक्त प्रति अम्ल है। आमाशय यानी स्टमक में जो एसिडिटी हो जाती है उसके उपचार के लिए क्या किया जाता है? एसिडिटी होती है वो होती है जब हमारे स्टमक में एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की मात्रा बढ़ जाती है तो हमें एसिडिटी होती है। इसके उपचार के लिए क्या करते हैं कि आपने सोचा है कि इनो लेते हैं तो उसमें क्या होता है, उसमें होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। वो क्या होता है, क्षार होता है जो कि अम्ल के साथ मिलकर क्या हो जाता है, उदासीन, और हमें पेट राहत मिल जाती है। तो इसका ऑप्शन हो गया right C, milk of magnesia. चलिए देखते हैं बाकी ऑप्शन को। कास्टिक सोडा, इसका फॉर्मूला होता है N A O H, sodium hydroxide. B banking soda को देखते हैं, ये इसको बोलते हैं खाने का सोडा, इसका फॉर्मूला होता है N A O H C O three. और विरंजक चूर्ण, इसका फॉर्मूला होता है C A O C L two, calcium hypochlorite. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
पारितंत्र शब्द का गठन किसने किया? एडवर्ड जेनर ने, रॉबर्ट हुक ने, टैंसले ने, हिकल ने। इसका राइट आंसर सी टैंसले ने। बाकी का ऑप्शन एडवर्ड जेनर जिन्होंने चेचक के टीके की खोज की, रॉबर्ट हुक ने कोशिका खोज की। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर में न्यूरॉन का हिस्सा नहीं है? सेल बॉडी जिसे साइटोन कहते हैं, B dendrite, axon, Bowman capsule. Neuron की स्ट्रक्चर को देखते हैं, ये कॉर्नर वाले होते हैं डेंड्राइट्स, है ना, और इसकी पूरी जो स्टार रूप में संरचना इसको बोलते हैं सेल बॉडी यानी साइटोन, और इसके लंबे भाग को बोलते हैं एक्सोन। तो इसके राइट ये तीनों हो गए न्यूरॉन के भाग। न्यूरॉन क्या करता है, जो हमारी सूचना उनको आदान प्रदान करता है। और ये चौथा ऑप्शन है बोमन कैप्सूल जो कि किडनी में होता है। इसका राइट आंसर जो हो गया डी हो गया, ये भाग नहीं है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
मिनीमाता रोग का संबंध किससे है? कैडमियम प्रदूषण से, सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण से, एच जी यानी मरकरी प्रदूषण से, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है सी, मरकरी की अधिकता हो जाती है तब मिनीमाता रोग हो जाता है। इसमें क्या होता है, मांसपेशियों का कमजोर, थकान, सिर दर्द, इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। कैडमियम की अधिकता से होता है इटाई इटाई रोग और सल्फर डाइऑक्साइड की अधिकता से होता है आंखों में जलन। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। एक समतल दर्पण में चार मीटर ऊंचाई का वस्तु का प्रतिबिंब देखने के लिए दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? कोई वस्तु जो कि जिसकी हाइट है चार मीटर, इसको पूरा देखने के लिए मिरर की जो हाइट है उस कितनी होनी चाहिए? तो एक समतल दर्पण की हाइट होनी चाहिए इसकी आधी, यानी कि टू मीटर। टू मीटर के दर्पण में पूरी जो चार मीटर की वस्तु है वो दिख जाएगी। तो इसका राइट आंसर हो गया बी, दो मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टॉक्सिकोलॉजी का संबंध किसके अध्ययन से है? ऑप्शन बैक्टीरिया, रोगों, विषों, वायरस। टॉक्सी यानी विष, तो इसका अध्ययन किससे होगा? विषों के अध्ययन को बोलते हैं टॉक्सिकोलॉजी। बैक्टीरिया के जो अध्ययन है उसको बोलते हैं बैक्टीरियोलॉजी, और रोगों के अध्ययन को बोलते हैं पैथोलॉजी, और वायरस के अध्ययन को बोलते हैं वायरोलॉजी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी धातु तांबे की तुलना में अधिक अभिक्रियाशील है? चलिए धातुओं के अभिक्रियाशीलता के क्रम को देख लेते हैं, कौन कौन सी धातु किससे अधिक अभिक्रियाशील है। सबसे अधिक क्रियाशील धातु है पोटेशियम, उससे कम है सोडियम, फिर है calcium, magnesium, aluminium, zinc, ferrous, Pb lead, hydrogen, copper, Hg mercury, Ag silver यानी चांदी और एयू सोना। सबसे कम क्रियाशील धातु है सोना, उससे अधिक चांदी, फिर उससे अधिक पारा और इनसे अधिक है कॉपर। तो कॉपर से अधिक कौन है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग? लोहा। तो इसका राइट आंसर होगा सी। अगर वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वरना कोई नहीं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री कृष्णा।